फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन जो कि यूपीएससी करवाता है 2019 का, जिसका भी रिजल्ट आया हो, इसकी cutt off आ गई है। पहली बार है कि ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास की cutt off आई है और जनरल cutt off में आपको सबसे पहले बता रहा हूँ तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूपीएससी की सबसे पहले अगर कोई न्यूज़ देता है तो हम ही देते हैं, हम ही ने टॉपर बताया सबसे पहले यूपीएससी की, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं कि क्या है cutt off. तो जी हाँ, cutt off है जनरल की वैकेंसी निकली थी 38 और इसकी cutt off की हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले शुरू करते हैं किसकी क्या cutt off है। तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है आईएफएस का, जनरल का गया है 116 मार्क्स पर, 116 नंबर आए हैं अगर आपके जनरल में तो आपने क्वालिफाई किया है यूपीएससी के लिए। और अगर आप ईडब्ल्यूएस के हैं तो आपके लिए चाहिए थे 112 नंबर। जी हाँ, तो जनरल से ईडब्ल्यूएस का फासला 4 मार्क्स का है, तो इससे आपको समझ में आता है कि ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट कितना ज़रूरी है। और सबसे पहले मैं आपको इकोनॉमिकली वीक सेक्शन की आपको एक सौ चौदह नंबर चाहिए हैं, जो कि ईडब्ल्यूएस से ज़्यादा है, मतलब आप ओबीसी से भी ज़्यादा फ़ायदेमंद में रहेंगे यार अगर आप ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लगाते हैं तो। और एससी कैटेगरी की cutt off गई है एक सौ एक नंबर, एक सौ एक नंबर पर सिलेक्शन हो रहा है, और एसटी कैटेगरी का 101 नंबर पर। तो ये तो मैंने आपको बताई थी cut off recommendation of details category wise marks. अब बताते हैं आपको ये prelims की cutt off है, mains की cutt off बताते हैं तो छः सौ छियासी नंबर चाहिए हैं अगर आप जनरल के स्टूडेंट हैं तो, और अगर आप ईडब्ल्यूएस के हैं तो आप 615 नंबर चाहिए हैं, जो कि कितना फासला है, 70 नंबर कम है। अगर आप ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है जनरल के साथ तो आपको 70 नंबर कम पर भी आप सिलेक्शन कर जाएंगे, जबकि ओबीसी जो कि छः सौ इकसठ नंबर चाहिए हैं, ईडब्ल्यूएस से काफ़ी ज़्यादा मार्क्स चाहिए हैं। और एससी के लिए चाहिए छः सौ नौ और एसटी के लिए पाँच सौ अंठानवे नंबर पर सिलेक्शन हुआ है mains में। अब बात करते हैं टोटल, टोटल 918 नंबर अगर आप लाते हैं तो भी आप, तो ही आप जनरल में सिलेक्ट हो पाएंगे, जबकि आप ईडब्ल्यूएस में अगर आठ सौ उनतालीस नंबर मात्र लाते हैं तो आप सिलेक्शन कर पाएंगे, जबकि ओबीसी में आठ सौ छिहत्तर नंबर चाहिए हैं और एससी में चाहिए हैं आठ सौ बत्तीस नंबर और एसटी के आठ सौ उनचास। जी हाँ, ये क्या हुआ कि एसटी की cutt off एससी से ज़्यादा गई है। जी हाँ, और अब बात करते हैं पीडब्ल्यूडी के लिए, तो पीडब्ल्यूडी अगर आप टू हैं तो आप सात सौ चौरानवे नंबर पर सिलेक्ट हो जाएंगे। तो प्लीज़ तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और सबसे पहले न्यूज़ पाइए यूपीएससी से रिलेटेड, सबसे पहले cutt off धमाका है। तो सबसे पहले प्लीज़ लाइक कीजिए और अपना ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाइए।